नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ तड़के वाली मूंग दाल, जिसे बहुत ही आसानी से आप घर में बना सकते हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। यहाँ पर दाल बनाने के लिए हमने आधा कप मूंग दाल लिया है और इसे सबसे पहले एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसके बाद इसे तीन से चार बार वॉश कर लें। और वॉश करने के बाद इसमें साफ़ पानी डाल करके आधे घंटे के लिए आप सोक होने के लिए रख दें। यहाँ पर हमने एक गिलास पानी इसमें डाला है और इसे ढक करके आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। आधे घंटे के बाद आप देख सकते हैं दाल हमारी बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है। तो इसे हम पहले छान लेंगे और इसे छान करके आप इसी तरीके से छोड़ दें जिससे कि एक्स्ट्रा पानी इसका सारा निकल जाए। इसे इसी तरीके से रहने देंगे जिससे कि धीरे धीरे करके सारा पानी इसका निकल जाए। और तड़का बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक प्रेशर कुकर गरम कर लिया था, उसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच घी। घर के बने हुए शुद्ध घी है, तो आप जब भी मूंग दाल का तड़का बनाएं तो उसे घी में ही बनाएं। तो घी हमारा यहाँ गर्म हो चुका है, तो उसमें ऐड करेंगे वन फोर टी स्पून जीरा और जीरे को अच्छे से चटकने दें जिससे कि इसका फ्लेवर घी में बढ़िया सा आ जाए। उसके बाद यहाँ पर हमने थोड़े से कटे हुए लहसुन ऐड किए हैं। अगर आप नहीं खाते हैं लहसुन तो स्किप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमने ऐड किए हैं ग्रेट किए हुए अदरक और इसे सौटे कर लेंगे। और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ी सी हींग और इन सभी को फिर से सौटे कर लेंगे। और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कट किया हुआ प्याज। इसे हमने बहुत ही बारीक कट किया है और इसे बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन होने तक हमें नहीं भूनना है, बस प्याज के ट्रांसपेरेंट होने तक हम इसे भून लेंगे। यहाँ प्याज हमारा भून चुका है, तो इस स्टेज पे इसमें ऐड करेंगे मसाले। और यहाँ पर हमने ऐड किए सबसे पहले हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून के लगभग हल्दी पाउडर है, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, वन फोर टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और इसके बाद ऐड करेंगे वन टीस्पून धनिया पाउडर और इन सभी को अच्छे से भून लेंगे।
और मसाले को अच्छे से भुनने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कट किया हुआ टमाटर। और इसके बाद इसे सॉफ्ट होने तक हम पका लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो इस स्टेज पे अब इसमें ऐड कर देंगे मूंग दाल। और दाल ऐड करने के बाद दो मिनट इसे मसालों के साथ हम भून लेंगे। और दाल भी अच्छे से भून चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो हमने जिस कप से दाल लिया था उसके चार गुना पानी यहाँ हम ऐड करेंगे, यानी चार कप पानी इसमें ऐड करेंगे। और इसके बाद भी अगर लगे कि दाल हमारी थिक है तो आप अलग से गर्म पानी करके इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने चार कप पानी ऐड कर दिया और इस दाल के साथ मिक्स करके दो प्रेशर आने तक पका लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि दाल को हमने आधे घंटे के लिए सोक कर लिया था, तो दो प्रेशर में ये अच्छे से पक जाएगी। प्रेशर कुकर ठंडा होने के बाद इसे खोल करके देख लेते हैं। आप देख सकते हैं दाल बहुत ही अच्छे से गल चुकी है। तो ये थोड़ा थिक है, तो इसमें अलग से पानी गर्म करके हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। और इसमें आप थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करें, एक साथ बहुत सारा पानी नहीं ऐड कर दें, नहीं तो दाल पतली हो जाएगी। तो आप जिस तरीके की दाल की कंसिस्टेंसी रखना चाहते हैं उतना ही पानी इसमें ऐड करें। अभी थोड़ी दाल और थिक है तो थोड़ा सा पानी इसमें अभी और ऐड करेंगे। और साथ में यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम ऑन रखा है। और पानी ऐड करने के बाद अभी तक हमने नमक नहीं ऐड किया था, तो इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और इसे मिक्स कर लेंगे और एक उबाल आप ले लें, एक उबाल आने दें। और साथ में ही यहाँ पर हमने ऐड कर दिए थोड़ी सी फ्रेश हरी धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और दाल हमारी बन चुकी है। तड़का बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक तड़का पैन गरम कर लिया, उसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच घी। और घी गरम होने के बाद यहाँ पर हमने थोड़ा सा जीरा ऐड किया, क्योंकि पहले भी हमने जीरा ऐड किया, तो अगर ज़्यादा आप डालेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो आप थोड़ा सा जीरा ऐड करें। और इसके साथ ही हमने चार सूखी लाल मिर्च ली है और इसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और दाल के ऊपर इसे डाल देंगे।
हो गई हमारी तड़के वाली मूंग दाल तैयार और आप इसे अब रोटी या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। तो मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, साथ में मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।